हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे। चलिए आज हम शुरू कर रहे हैं यहाँ पर नया टॉपिक, निहित फलनों का अवकलन। तो निहित फलनों का अवकलन आज से हम पढ़ेंगे, जिसके कुछ सूत्र हैं, ये मैंने लिखे हुए हैं, आप देख सकते हैं ये लिखे हुए हैं। इसे मैं फर्स्ट नंबर डाल दूँ, इसे सेकंड और इसे थर्ड और इसे फोर्थ। तो ये यहाँ पर फार्मूले लिखे हुए हैं और फिर ये आगे फिफ्थ है और अभी आगे हैं। तो ये फार्मूले लिखे हुए हैं, आपको इन्हें याद करना, आपको इन फार्मूलाज को याद कर लेना है, इनके बिना आगे प्रश्नावली हल नहीं होगी। तो चलिए हम आपको बता देते हैं। देखिए, अगर कहीं पर भी d by d x x की घात एन लिखा रहे तो उसका सूत्र ये हो जाएगा n x n minus one. दूसरा है दूसरा है कि ए की घात एक्स, कहीं पर भी अगर ए की घात एक्स रहेगा तो उसका लगेगा ए की घात x log e base a। क्या बोलेंगे इसे? लाग ई बेस ए, मतलब ये ई नीचे रहेगा। और उसके बाद फिर अगला है, अगर कहीं पर d by d x e की घात एक्स रहे तो उसका अवकलन सिर्फ सिर्फ ए की घात एक्स हो जाएगा। उसके बाद चौथा नंबर है d by d x log x. अगर कहीं पर भी d by d x, d by d x और लाग एक्स रहे तो एक बटे एक्स उसका अवकलन हो जाएगा। तो ये चार तो आप समझ गए होंगे। उसके बाद पाँचवा नंबर जो है, पाँचवा नंबर फार्मूला काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इससे लगभग हर प्रश्नावली में क्वेश्चन बनते रहते हैं। तो पाँचवा नंबर क्या है, डी बाई डी एक्स, जो ये लगा हुआ है इसे हम बाई पढ़ेंगे नहीं, बार बार आप बोले बाई ये वाला बाई नहीं है, नहीं तो आप बोले कि ये बी वाई वाला बाई है, नहीं, इसे डी बाई डी एक्स मतलब बटे बोलते हैं। तो क्या है, d by d x x की घात एक्स बटे वाई मतलब हर बटे अंश, और उसका बाद उसके बाद इसका अवकलन अवकलन ये होगा, क्या होगा, वाई की घात y d by d x हो जाएगा और minus x d by d x y पूरे बटे वाई का स्क्वायर। इसे हम दूसरी प्रकार से भी लिख सकते हैं, रुक जाइए हम आपको लिख के दिखा देते हैं रफ में। जैसे यहाँ पर देखिए हम लिख सकते हैं, इसे क्या लिख सकते हैं, इसे हम लिख सकते हैं डी बाई डी एक्स, और इसे हम ऊपर वालों को क्या लिख सकते हैं, इसे अंश लिख सकते हैं ऊपर वाले को, और इसे बटे लगा दें, और नीचे वाले क्या लिख सकते हैं, हर लिख सकते हैं, ऐसे कर सकते हैं। तो देखिए इसका क्या बनेगा, इसका बनेगा सबसे पहले हर, उसके बाद डी बाई डी एक्स अंश, क्या होगा अंश, उसके बाद फिर बनेगा माइनस, फिर से लिखना पड़ेगा आपको अंश, उसके बाद डी बाई डी एक्स और उसके बाद हर, इसके बाद पूरे का बटे हर का वर्ग, हर का वर्ग। मतलब ये फार्मूला ये हिंदी में है और ये ऐसे एक्स वाई के रूप में लिखा हुआ है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने क्या लिखा है। सबसे पहले देखिए इस इस क्वेश्चन में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, एक्स बटे वाई लिखा हुआ है। तो इसमें सबसे पहले क्या होता है, हर डी बाई डी एक्स अंश, तो ये वही तो मैंने लिखा है, हर D Y by D X और एक्स अंश, उसके बाद माइनस लगा है तो यहाँ पर माइनस लगा है, और उसके बाद फिर अंश, तो अंश देख सकते हैं एक्स है तो अंश एक्स है, उसके बाद डी बाई डी एक्स हर, हर वाई है तो हर वाई है, और उसके बाद हर वाई का वर्ग है तो हर वाई है। उम्मीद करता हूँ ये वाला आपको समझ में आ गया होगा। अगर नहीं आया तो ठीक है, आप जैसे लिखा है वैसे याद कर लीजिएगा। फिलहाल आप अगर इस तरीके से याद करेंगे तो बहुत बढ़िया रहेगा और ये समझ में भी आता है अच्छे से। एक बार मैं पढ़े दे रहा हूँ इसको कैसे पढ़ते हैं। इसे क्या कहेंगे, डी बाई डी एक्स हर बटे अंश। अगर ऐसे बटे के रूप में यहाँ पर आपको कुछ भी दे सकते हैं, वी बटे यू भी दे सकते हैं, एम बाई एन भी दे सकते हैं, कुछ भी दे सकते हैं। तो चलिए हम पढ़ देते हैं एक बार, क्या है हर बटे अंश, तो इसका अवकलन क्या होगा, हर डी बाई डी एक्स अंश माइनस अंश डी बाई डी एक्स हर बटे हर का वर्ग। चलिए अगले की तरफ बढ़ते हैं। अगला फार्मूला क्या लिखा है, D by D X X into Y बराबर क्या होता है, X D by D X Y plus Y D by D X X. तो इसे हिंदी में कैसे लिख सकते हैं, तो इसे हिंदी में लिखने का एक सरल तरीका है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ इसे डी बाई डी एक्स, इसे मैं लिखूँ first function into second function. मतलब ये क्वेश्चन अगर इस ये लिख सकते हैं, अगर इस पे कहीं क्वेश्चन बनेंगे तो कैसे क्वेश्चन बनेंगे, जैसे आपको लिख सकते हैं कि sine four x into cos x या कुछ भी ऐसे। तो यहाँ पर आप इसे फर्स्ट फंक्शन मान लेंगे और इसे आपको सेकंड फंक्शन मानना पड़ेगा। तो ये वही है, ये ये सूत्र मतलब इस इस स्थितियों में लगेगा। तो चलिए इसका क्या होता है, इसका होता है first function d by d x second function और उसके बाद फिर plus plus second function d by d x first function. बस ये वही लिखा हुआ है हिंदी में, मतलब इसको ऐसे हम पढ़ सकते हैं।
इसके बाद चलिए हम लोग आगे पढ़ते हैं। आगे कुछ फार्मूले हैं जिन्हें मैं लिखा देता हूँ, आप लिख लीजिए। तो अगला क्या है, अगला जैसे आपको कहीं मिल सकता है d by d x sine x, तो d by d x sine x का हो जाएगा कॉस एक्स, क्या हो जाएगा, सीधा कॉस एक्स हो जाएगा। और वहीं पर अगर कहीं आपको मिल जाए d by d x cos x, तो इसका हो जाएगा माइनस साइन एक्स, इसका हो जाएगा माइनस साइन एक्स। इसके बाद अगला होता है d by d x tan x, क्या होता है टेन एक्स, इसका होता है सेक स्क्वायर एक्स। ये हो गया। उसके बाद मैं यहाँ पर बगल में लिख देता हूँ कामा लगाकर। उसके बाद क्या हो गया, साइन एक्स का हो गया साइन कॉस टेन, अब कॉसेक भी होगा, तो d by d x cosec x, इसका सूत्र हो जाएगा का minus minus cosec x into tan x, minus cosec x, sorry tan x नहीं होगा, cosec x into cot x. उसके बाद अगला क्या हो जाएगा, d by d x sec x, sec x, इसका क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा sec x into sec x into tan x, इसका ये हो जाएगा। और उसके बाद अगला जो होगा, अगला होगा d by d x, d by d x cot x, cot x बराबर इसका हो जाएगा, कॉट एक्स का क्या हो जाएगा, minus cosec, minus cosec square x हो जाएगा। यहाँ पर इसका माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स हो जाएगा। ओ सॉरी, आप लोग को दिख नहीं रहा था, चलिए कोई बात नहीं, मैं यहाँ पर आपको दिखा सकता हूँ। आप देख लीजिए कि ये लिखा है d by d x cosec x बराबर minus cosec x into cot x, d by d x sec x, sec x into tan x और d by d x cot x बराबर माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स। अच्छा, आप यहाँ पर एक चीज़ देख रहे होंगे कि कहीं कहीं पर माइनस आ गया है और कहीं पर माइनस नहीं आया। तो मैं एक चीज़ बता दूं कि जो फलन है उसके अगर शुरू में कहीं पर भी सी होगा, शुरू में सिर्फ सी, जैसे इसके शुरू में सी है, इसके शुरू में सी है, इसके शुरू में सी है, तो जिसके शुरू में सी है उसका वो उसके आगे माइनस आएगा। इसके शुरू में यहाँ पर सी है तो यहाँ माइनस आया, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर सी है तो यहाँ माइनस आया, यहाँ पर सी है तो देख सकते हैं यहाँ पर माइनस आया।
इसका मतलब कि, और इनमें देख सकते हैं आप, इसमें नहीं है साइन मतलब सी नहीं है, इसमें भी सी नहीं है, इसमें भी सी नहीं है शुरू में, तो माइनस नहीं आया। तो इसका मतलब जहाँ जहाँ पर शुरू में सी रहेगा वो माइनस में होगा। ओ सॉरी, ये यहाँ पर एक फार्मूला मिस हो रहा था। आप देख सकते हैं घात फलन कोण, ये क्या लिखा हुआ है, तो इसे बताना मैं भूल गया, तो चलिए कोई बात नहीं, अब बता देते हैं। तो इसका मतलब है घात, अगर कोई फंक्शन दिया होगा तो उसके सबसे पहले हम घात का अवकलन करेंगे, उसके बाद फलन का अवकलन करेंगे, फिर उसके बाद हम कोण का अवकलन करेंगे। ये नहीं कि हम सीधा पहले कोण का कर दें, फिर घात का कर दें, फिर फलन का करें, नहीं, ऐसा नहीं है। ये एक नियम है कि आप सबसे पहले घात का अवकलन करेंगे, उसके बाद फलन का अवकलन करेंगे, उसके बाद कोण का अवकलन करेंगे। तो आप कह रहे होंगे ये क्या है, तो रुक जाइए मैं आपको ये भी बता देता हूँ, सब कुछ बताया जाएगा यहाँ पर। चलिए मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कहीं पर लिखा हो साइन, साइन थ्री एक्स का होल स्क्वायर, जैसे ये कहीं पर लिखा होगा तो सबसे पहले घात ये है, सबसे पहले आपको घात का अवकलन करना है, सबसे पहले आपको किसका अवकलन करना है, घात का अवकलन करना है। उसके बाद आप देख सकते हैं ये फलन है, ये फलन है, तो उसके बाद आपको फलन का अवकलन करना है, फलन, और उसके बाद आप देख सकते हैं कि ये इतना जो है ये कोण है, उसके बाद कोण का अवकलन करना है। ये नहीं कि आप पहले फंक्शन आपको दिख रहा, मतलब फलन आपको दिख रहा है ये साइन थ्री एक्स, तो आप इसका अवकलन कर दें, नहीं, सबसे पहले आपको घात का अवकलन करना है, उसके बाद फिर फलन का अवकलन करना है, उसके बाद कहीं कोण का अवकलन करना है। तो यहाँ पर एक दो फार्मूले और अभी बचे हुए हैं, चलिए मैं उनको भी लिखा देता हूँ और उसके बाद फिर हम वीडियो को समाप्त करते हैं। तो अगला फार्मूला क्या है कि d, d by d x, d by d x c, c मतलब कॉन्सोनेंट्स, कॉन्सोनेंट्स का अगर कहीं पर भी आ जाए तो इसका, इसका मान क्या होगा, मतलब अगर कहीं पर भी कॉन्सोनेंट्स आ जाए, नंबर आ जाए तो उसका मान जीरो होगा। जैसे कहीं पर आपको बोला जा सकता है कि देखिए मैं लिख देता हूँ, तीन का अवकलन कीजिए तो इसका मान हमेशा जीरो आएगा। कहीं पर बोला जा सकता है दस का अवकलन कीजिए, इसका मान भी जीरो होगा। कुछ भी, कोई भी बड़ी संख्या हो, हज़ार, दो हज़ार, मतलब कॉन्सोनेंट्स, उसका मान जीरो होगा अगर अवकलन करने के लिए बोलेगा तो। उसके बाद अगला फार्मूला क्या है, अगला फार्मूला आपको, रुक जाइए मैं लिखा रहा हूँ। अगला फार्मूला है कि कहीं पर भी अगर log e, log e base e हो तो उसका मान सदैव एक होता है। क्या होता है, d by d x log ई बेस ई, अगर कहीं पर भी आपको ये लिखा मिल जाए तो इसका मान भी सदैव एक होगा, मतलब लॉग ई का मान एक होता है। और यदि आपको कहीं पर भी मिल जाए d by d x log a तो उसका मान जीरो होगा। क्या मिल जाए, d by d x log a, log a, log a मिल जाए कहीं पर तो इसका मान जीरो होगा। चलिए ठीक है। और, और इसके बाद अगर आपको कहीं पर भी एक और लिख मिल रहा है, अगर आपको कहीं पर डी बाई डी एक्स उसके बाद एक्स एक्स की घात एक्स मिल जाए, एक्स की घात एक्स मिल जाए तो उसका सूत्र क्या होगा, एक्स की घात एक्स ब्रैकेट में एक प्लस एक प्लस लॉग एक्स। अच्छा, आप कह रहे होंगे कि अभी तो लिखाया कि एक्स की घात एक्स की घात एन का, और आप अभी फिर लिखा रहे हैं पुनः एक्स की घात एक्स का, तो ये एक्स की घात एन है, इसका फार्मूला दूसरा होगा, और ये एक्स की घात एक्स है, इसका फार्मूला दूसरा होगा। इसका क्या होगा, अभी मैंने बताया जैसा कि N N x n minus one, और इसका मैंने अभी अभी तुरंत यहाँ पर लिखा है, क्या लिखा है, एक्स की घात एक्स उसके बाद एक प्लस लॉग एक्स, मतलब इसका सूत्र, इसका सूत्र दूसरा होगा, मतलब इसका मतलब कि कहीं जो फंद ये लिखा हो वही ऊपर आ जाए, जो यहाँ पर लिखा हो वही यहाँ पर, जैसे कहीं पर दस की घात दस आ सकता है। इस तरीके से यहाँ पर क्वेश्चन बनेंगे। और यहाँ पर जो क्वेश्चन बनेंगे वो दूसरी तरह के क्वेश्चन बनेंगे। यहाँ पर जैसे एक्स है तो एक्स की घात पाँच वगैरह आ सकता है, इसी तरीके क्वेश्चन यहाँ पर आ सकते हैं। तो चलिए ठीक है, अब आगे ज़्यादा फार्मूला नहीं है, अब सीधा अगली, अगले वीडियो में हम आपको प्रश्नावली के क्वेश्चन हल कराएंगे। जितने फार्मूले इंपॉर्टेंट है मैंने लिख दिया, अगर कोई छूट रहा है तो हम आगे आपको बताएंगे। वीडियो में पूरी, पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अब आप अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, जिससे हमारा मोटिवेशन बढ़े। जय हिंद, जय भारत।